प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
10 अगस्त बृहस्पतिवार। पहला पाठ कुरिन्थियों के नाम संत पौलुस का दूसरा पत्र, अध्याय 9, पद संख्या 6 से 10। जो कम बोता है वह कम लुनता है, और जो अधिक बोता है वह अधिक लुनता है। हर एक ने अपने मन में जितना निश्चित किया है उतना ही दे दो। वह अनिच्छा से अथवा लाचारी से ऐसा ना करे, क्योंकि ईश्वर खुशी से देने वालों को प्यार करता है। ईश्वर आप लोगों को प्रचुर मात्रा में हर प्रकार का वरदान देने में समर्थ है, जिससे आपको कभी किसी तरह की कोई कमी ना हो, बल्कि हर भले कार्यों के लिए चंदा देने के लिए भी बहुत कुछ बच जाए। धर्म ग्रंथ में लिखा है, उसने उदारतापूर्वक दरिद्रों को दान दिया, उसकी धार्मिकता सदा बनी रहती है। जो बोने वालों को बीज और खाने वालों को भोजन देता है, वह आपको बोने के लिए बीज देगा, उसे बढ़ाएगा और आपकी उदारता की अच्छी फसल उत्पन्न कर देगा। यह प्रभु की वाणी है।
संत जोगन के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 12 पद संख्या 24 से 26 तक। यीशु ने अपने शिष्यों से कहा, मैं तुम लोगों से कह देता हूँ, जब तक गेहूँ का दाना मिट्टी में गिरकर नहीं मर जाता तब तक वह अकेला ही रहता है, परंतु यदि वो मर जाता है तो बहुत फल देता है।
जो अपने जीवन को प्यार करता है वह उसका सर्वनाश करता है, और जो इस संसार में अपने जीवन से वैर करता है वह उसे अनंत जीवन के लिए सुरक्षित रखता है। यदि कोई मेरी सेवा करना चाहे तो वो मेरा अनुसरण करे। जहाँ मैं हूँ वही मेरा सेवक भी होगा। जो कोई मेरी सेवा करेगा मेरा पिता उसको सम्मान प्रदान करेगा। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। प्यारे भाई और बहनों, आज पवित्र कलीसिया संत लॉरेंस का त्योहार मनाती है। संत लॉरेंस रोम के कलीसिया के सात डीकन में से जो धर्म सेवक है उनमें से प्रथम है, आर्च डीकन। पोप सिक्स्तस द्वितीय ने लॉरेंस को आर्च डीकन के रूप में दो सौ सत्तावन में नियुक्त किया था। उस समय सम्राट वलेरियन का शासन था और वे ईसाइयों का उत्पीड़न करने और उनको, उनको उन्मूलन करने में क्रियाशील थे। सम्राट वलेरियन ने पोप सिक्स्तस द्वितीय को मार डाला और आदेश निकाला कि ईसाई धर्म के हर एक धर्म गुरु को, बिशप, प्रीस्ट और डीकन्स, इन सबों को समाप्त कर दे, मार डाले। इसके अनुसार सिक्स्तस द्वितीय इस महीने के अगस्त महीने के छह तारीख को मारे गए। और रोम का प्रीफेक्ट जो अधिकारी है शहर का, उसने आदेश दिया कि ईसाई लोगों का सभी संपत्ति जब्त किया जाए और आदेश दिया लॉरेंस से कि तुम कलीसिया की पूरी संपत्ति हमारे सामने रखो। लॉरेंस से तीन दिन का अवकाश मांगा और तीन दिन बाद उसने कहा कि अभी सब तैयार है। इस दौरान लॉरेंस ने जो कुछ संपत्ति कलीसिया की थी गरीबों में बांट दिया और रोम के गरीबों को बुलाया। उस समय प्रभु में विश्वास करने वाले ईसाई लोग रोम के मलिन बस्ती में रहने वाले थे, अधिकांश जो दासता में रहने वाले थे ऐसे गरीब से गरीब लोग थे।
ऐसे लोगों को इकट्ठा किया और सम्राट के सामने प्रस्तुत किया, देखिए यही कलीसिया की संपत्ति है, ये गरीब, ये निर्धन, ये अनाथ, आप विधवाएं, यही कलीसिया की संपत्ति है। इसको सुनकर रोम के शासक इतना क्रुद्ध हो गया, उसने लॉरेंस को बुनाया और उनको मार डाला। यह खुशी से यीशु के लिए शहीद हुए। आज कलीसिया उनको याद करती है और हमारे सामने जो आज पाठ रखे हैं वो लॉरेंस के जीवन से जुड़े हैं। आज का प्रथम पाठ हमने कुरिन्थियों के नाम पौलुस का दूसरे पत्र से सुना है। इस पत्र में पौलुस आग्रह करते हैं कुरिन्थी के विश्वासी उदारता से दान दे। उन दिनों पौलुस चंदा इकट्ठा करते थे जेरूसलेम के गरीब विश्वासियों के समुदाय को देने के लिए। कुरिन्थ के विश्वासी धनी थे। अब इतना ही नहीं, वे आध्यात्मिक वरदानों से भरे थे। हर प्रकार के चंग वरदान, पवित्र आत्मा का कृपा और वरदानों से भरे थे। इसलिए पौलुस उनसे आग्रह करते हैं कि वे दान देकर गरीबों के मदद करने में आगे बढ़कर यह प्रमाणित करे कि सच में उनके दिल में ईश्वर के प्रति प्रेम है। इसलिए पौलुस कहते हैं उदारता से देना। पौलुस कहते हैं ये कोई आदेश नहीं, आपकी उदारता का प्रमाण मात्र है कि आप यदि गरीबों की मदद करेंगे, जरूरतमंदों के साथ देंगे, तब ये ये प्रमाण है। प्रभु यीशु ने कहा था कि तुम्हारी ज्योति जलती रहे, पहाड़ पर बसा हुआ नगर छिप नहीं सकता। उसी तरह जिनके दिल में प्रभु की प्रति प्रेम है वो उदारता से दान देने में आगे बढ़ेंगे। सूक्ति ग्रंथ अध्याय 11 पद संख्या 24 में हम पढ़ते हैं, जो उदारता से दान देता है वह और धनवान बनता है, जो कृपणता से माने कंजूसी से दो दान देता है वो दरिद्र बनता है। मलाकी के ग्रंथ अध्याय 3 पद संख्या 10 से 12 तक में मलाकी आह्वान करते हैं दशमांश देने के लिए, प्रभु तुम्हें हर प्रकार का वरदान से भर देंगे, तुम्हारा फसल 100 गुना फल उत्पन्न करेंगे, तुम्हें प्रभु हर प्रकार के कीटाणु से तुम्हारे खेती बाड़ी को सुरक्षा देखेंगे, इत्यादि बातों के कहते हैं। प्रभु यीशु ने भी कहा था, जैसे हम लूकास के सुसमाचार अध्याय छह पद संख्या अड़तीस में पढ़ते हैं, प्रभु आह्वान करते हैं, दो और तुम्हें भी दिया जाएगा, दबा दबा कर, हिला हिला कर, भरी हुई, ऊपर उठी हुई, पूरी की पूरी नाप तुम्हारी गोद में डाली जाएगी, क्योंकि जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। प्रभु ने कहा, इस संसार के लोग, ये संसार की संपत्ति से लोग ईश्वर के राज्य के लिए स्वर्ग में अपने के लिए मित्र बना सकते हैं। माने गरीबों की सेवा करके ये गरीब स्वर्ग में आपका मित्र बनेंगे। ऐसा हमारे दृष्टिकोण यही है। प्रभु ने कहा था एक दृष्टांत, जो धनी व्यक्ति जो हर दिन दावत उठाते थे, बड़ा खाना खा-, खाते थे, अपने मित्रों के साथ आडंबर का जीवन जीते थे, और उनके दरवाजे के सामने एक गरीब कंकाल पड़ा हुआ था, हाँ, और उनको खाने के लिए नहीं मिलता था, कुत्तों से वो लड़ते थे, एक इनके जो उच्छिष्ट मिलता था उसको खाने के लिए। हमारे बीच भी बहुत ऐसे लोग हैं, भोजन को भी बर्बाद कर देते हैं, खाने के बाद फेंक देते हैं। बहुत ऐसे लोग हैं जिनको एक रोटी की टुकड़ा मिलने से संतुष्ट हो जाते हैं, वो उम्मीद में कि हमें कहीं से कुछ संसाधन मिले। बहुत गरीब लोग आज भी संसार में, हमारे देश में भी है, हर देश में गरीब लोग हैं। ये नहीं कि गरीब लोग कहीं सभी जगह नहीं है, जैसे हमारे देश में ऐसे सभी देशों में गरीब लोग हैं, और उन पर ध्यान रखने के लिए कलीसिया आह्वान करती है। हम जानते हैं कि मदर तेरेसा जैसे व्यक्तियों ने हमारे लिए आदर्श दिखाया है, गरीबों की सेवा करके। हाँ, और जैसे प्रभु यीशु ने कहा था, तुम्हारी ज्योति मनुष्यों के सामने चमकती रह गई, जिससे तुम्हारे भले कामों को देखकर तुम्हारे स्वर्ग के पिता की महिमा हो। यही हमारे लिए आदर्श। पौलुस का ये आह्वान एक प्रकार के संत लॉरेंस के जीवन में पूरी हुआ था। वो गरीबों के लिए सब कुछ कर दिया। आज के सुसमाचार में हम पढ़ते हैं, यीशु से मिलने के लिए कुछ यूनानी आए थे। यीशु ने बेथनी में लाजरुस को मुर्द जा, लाजरुस को उनके मृत्यु के चार दिन के बाद उनको जिंदा कर दिया। एक खबर सभी जगह लोग बोलने लगे, फैल गए। और हम जानते हैं कि इसके बाद होसाने के रविवार यीशु बड़ी भीड़ के साथ जेरूसलम में प्रवेश किया और मंदिर में गया। वहां पर जो बिक्री करते उन सबों को मंदिर से बाहर कर दिया।
उस समय संत जॉन के सुसमाचार के अनुसार कुछ यहूदी यीशु से मिलना चाहते थे, इसलिए वो लोग आए और यीशु के शिष्य फिलिप्पी के साथ आकर ये अपना निवेदन रखा कि हम यीशु से मिलना चाहते हैं। फिलिप्पी ने आंद्रियास अपने साथी से कहा और दोनों जाकर यीशु से निवेदन किया। यीशु ने उनसे तीन बातें कहा। यीशु ने कहा, जब तक गेहूँ का दाना मिट्टी में गिरकर नहीं मर जाता तब तक अकेला ही रहता है, परंतु यदि वो मर जाता है तो बहुत फल देता है। दूसरी बात, जब यीशु ने कहा, जो अपने जीवन को प्यार करता है वह उसका सर्वनाश करता है, और जो इस संसार में अपने जीवन को बैर करता है वह उसे अनंत जीवन के लिए सुरक्षित रखता है। तीसरी बात जो प्रभु ने कहा, यदि कोई मेरी सेवा करना चाहता है वह मेरा अनुसरण करे। जगह मैं हूँ वही मेरा सेवक भी होगा। जो मेरी सेवा करेगा मेरा पिता उसका सम्मान प्रदान करेगा। ये तीनों बात हम जानते लॉरेंस के, संत लॉरेंस के जीवन में पूरा हुआ था। यीशु से मिलने के लिए जो यूनानी आए थे, यीशु ने उनसे स्पष्ट रूप से कहा, यीशु को देखने का अर्थ ये नहीं है कि आँखों से यीशु को देखे। यीशु को देखने का अर्थ यही है कि यीशु के जीवन और उनके जो जिंदगी है, उनका अस्तित्व है, उनका जो क्रूस है, उसको सही रूप से माने, समझ ले। यीशु के जीवन का अर्थ मतलब समझना, यो यीशु को देखने का अर्थ है। यीशु आए थे संसार में, हम जानते कि वो ईश्वर है, वो ईश्वर का नाद शब्द मनुष्य मनुष्य हमारे बीच निवास करने आए हैं, और इसलिए आए थे वे क्रूस पर हमारे लिए मरे। यीशु इसलिए आए कि वे अपना जीवन हमारे लिए समर्पित करें। इसलिए यीशु ने कहा, गेहूँ का दाना अकेले रहे तो अकेले रहेगा, कोई फायदा नहीं है, परंतु ये मिट्टी में गिर कर मर जाता है तो एक नया पौधा उगेगा और उससे हजारों फल उत्पन्न हो जाएँगे। यीशु को देखने का अर्थ यीशु का दर्शन, उनका, उनका फिलोसफी ऑफ लाइफ, उनकी आध्यात्मिकता को समझे।
और इसका एक गूढ़ अर्थ रहता है। शायद यूनानी इसलिए आए थे कि यीशु से फिलोसफी चर्चा करे। पौलुस कुरिन्थियों के नाम पत्र में कहते यहूदियों के लिए क्रूस एक प्रकार का बाधा है और यूनानियों के लिए क्रूस मूर्खता है, परंतु हम हमारे लिए यीशु का क्रूस मुक्ति का साधन है। क्रूस पर मरे हुए एक मसीह यहूदियों के लिए बाधा है, क्योंकि उनकी प्रतीक्षा है मसीह आने का अर्थ है कि यहूदी साम्राज्य का की स्थापना संसार में हो गई। यूनानी एक क्रूस पर मरने वाले व्यक्ति को ईश्वर का पुत्र मानने के लिए तैयार नहीं होगा, क्योंकि उनके बुद्धि में ये सब मूर्खता है, कोई क्रूस पर मरे, अपने जान दे दे। परंतु यीशु कहते मैं इसलिए आया हूं कि भाई जीवन प्राप्त करे, परिपूर्ण जीवन प्राप्त करे। उसके लिए यीशु को अपने जीवन देना है। लॉरेंस ने एक किया था। यीशु ने और आगे कहा, जो अपने जीवन को प्यार करता है उसका सर्वनाश हो जाता है, परंतु जो अपने जीवन को वैर करता है, इस करते कि कम प्यार करे और अपने जीवन को समर्पित करे, ताकि वो सदा के लिए जीव-, जीवित रहेगा। मदर तेरेसा ने अपनी जिंदगी गरीबों के उद्धार के लिए समर्पित किया। फादर डामियन जो कुष्ठ रोगियों की मदद के लिए गए थे मोलोकाई, और हम जानते हैं कि वो आदर्श हमारे सामने रखा है, दूसरों के लिए जीना और दूसरों की सेवा करते हुए ये मरना, इसके द्वारा हम अनश्वर हो जाते हैं। प्रभु यीशु ने यह भी कहा, कोई मेरी सेवा करना चाहते हैं तो मेरा अनुकरण करे। वो अनादि शब्द ईश्वर होते हुए जैसे पौलुस फिलिप्पियों के नाम पत्र में लिखते हैं, वो अपने को दीनहीन बना दिया, सेल्फ केनोसिस, इसका अर्थ है अपने को शून्य कर दिया। ईश्वर की बराबरी करने के बदले वो दास का रूप धारण कर हमारे बीच निवास किया, अपने को समर्पित कर दिया, क्रूस पर अपमानित होकर मरा और सबों के सामने, अ, यीशु एक, एक क्रिमिनल के रूप में मरा। क्रिमिनल नहीं थे, सबसे पवित्र व्यक्ति अपनी जान देकर संसार को उद्धार किया। लॉरेंस के दिन हम इन बातों को सुनकर हमारे जीवन में भी यीशु के लिए जीना, यीशु के लिए जीने का अर्थ है कि हमारे बीच जितने भी गरीब और अनाथ और संसार में जो दबे हुए लोग हैं उनके लिए जीना।
यीशु ने कहा, जब तुम छोटे से छोटे भाइयों के लिए जो कुछ किया वो तुमने मेरे लिए किया। यही है यीशु की सेवा करना। आइए हम प्रार्थना करें। हे प्रभु, हम संत लॉरेंस के लिए तुझे धन्यवाद देते हैं। उनका जीवन एक आदर्शमय जीवन था। वो छोटी सी उम्र में उन्होंने सबसे बड़ा बलिदान दिया, यीशु के लिए गवाह दिया अपनी जान के द्वारा। उन्होंने सेवा की कलीसिया के आदि कलीसिया में जितने भी गरीब लोग थे, जितने भी न-, अनाथ थे, सबों की सेवा के लिए अपने को समर्पित कर दिया। इस कारण उनको अपने जान भी देना पड़ा। पौलुस आज के पाठ में हमें समझाते हैं कि हमें उदारता से दान देना है। जो संपत्ति हम सोचते हैं हमारा है, हमको इसको छोड़ के जाना पड़ेगा, आज नहीं है तो कल। ये संसार की संपत्ति से ये प्रभु केवल इतना ही हम अपने जीवन यापन बिना ज़्यादा थकावट के कर सके, परंतु इस संपत्ति लेकर कोई भी नहीं जा सकता। इसका सदुपयोग करें, दूसरे लोगों को भी जीने में आप मदद कर सके। बहुत लोगों के पास बहुत कुछ है, परंतु दूसरों के साथ शेयर करने में इतना ये लोग तैयार नहीं है। सारे संसार में सबों के लिए ईश्वर ने प्रबंध किया है, परंतु कुछ लोग अपने कब्जे में रखते हैं। इस कारण बहुत लोग आज भी गरीब है। हे प्रभु, हम तुझे धन्यवाद देते हैं। बहुत ऐसे लोग उदारता से दान देते हैं, अपने जीवन समर्पित करते हैं। इन सब भाई बहनों के नाम पर हम तुझे धन्यवाद देते हैं। आज संत लॉरेंस के इस त्योहार के अवसर पर हम ये प्रार्थना करते हैं कि गरीबों के प्रति, अनाथों के प्रति एक नई प्रेरणा कल से हमें जागृत हो जाए। आप विशेष करके जिनके पास संसाधन है वो अपने संसाधन दूसरों के विकास के लिए भी प्रयोग करें। ये प्रार्थना हम करते हैं हमारे प्रभु क्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।